जोहार और नमस्कार दोस्तों, आपके जेपीएससी सिलेबस के अनुसार आपको Oraon जनजातियों के बारे में भी कुछ जानना जरूरी है। अगर आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो आप इसे ज़रूर कर लें। तो आज हम लोग Oraon जनजाति के बारे में जनरल इंट्रोडक्शन देखेंगे। इसमें हम लोग देखेंगे Oraon लोगों की उत्पत्ति, वे लोग कहाँ से आए और किस तरह वे लोग भारत के अलग-अलग जगहों में जाकर बसे और कहाँ-कहाँ इनका निवास स्थान है, इनकी भाषा के बारे में, भोजन, रहन सहन, धर्म और उनका धार्मिक विश्वास, विवाह, पूजा पाठ, इनके क्या व्यवसाय हैं, इन सभी चीज़ों पर आज हम लोग चर्चा करेंगे। तो आइए शुरू करते हैं। अन्य जनजातियों की तरह Oraon जनजाति भी भारत देश के मूल निवासी हैं। Oraon को कुड़ुख या कुड़खर भी कहा जाता है। कुड़ुख या कुड़खर भी कहा जाता है। इनकी मातृभाषा कुड़ुख है। आधुनिक कुड़ुख लोग हिंदी, सादरी, नागपुरी, अंग्रेजी भाषा भी बोलते हैं। भाषा और जाति के दृष्टिकोण से कुड़ुख लोग द्रविडियन कैटेगरी में आते हैं। Oraon की उत्पत्ति के संबंध में इतिहासकारों ने अलग-अलग मत दिए हैं। महली लेविन तिर्की जो भारतीय पुरातत्व विभाग से संबंध रखते हैं, उनके अनुसार Oraon लोग अन्य जनजातियों के साथ हड़प्पा में निवास करते थे। यह एक प्राचीन प्राचीन सभ्यता है। हड़प्पा सभ्यता के बारे में हम जानते हैं। हड़प्पा शब्द से ही कुड़ुख भाषा का शब्द एड़पा आता है, जिसका अर्थ घर होता है। हम लोग यहाँ सर्कल में देख रहे हैं, हड़प्पा शब्द से ही कुड़ुख भाषा का शब्द एड़पा आया है, जिसका अर्थ घर होता है या निवास स्थान होता है। अतः पैंतीस सौ ईस्वी पूर्व ईसा पूर्व में Oraon लोग सिंधु घाटी सभ्यता में निवास करते थे। और सत्रह सौ पचास ईसा पूर्व में, यहाँ पे हम देख रहे हैं सत्रह सौ पचास ईसा पूर्व में जब आर्यों का आगमन हुआ, तब आर्यों के आक्रमण की वजह से आठ सौ से नौ सौ ईसा पूर्व में Oraon ने सिंधु घाटी सभ्यता छोड़ दिया, हड़प्पा सभ्यता छोड़ दिया और हरियाणा, गंगा जमुना होते हुए सोन नदी के किनारे किनारे रोहतासगढ़ बिहार में आ बसे। कुछ लोग दक्षिण भारत की ओर चले गए और डेक्कन के पठार में जा बसे, क्योंकि Oraon की भाषा एवं शारीरिक बनावट तमिल, तेलुगु, कन्नड़ लोगों से मिलती जुलती है, इसलिए Oraon को द्रविडियन कहा जाता है। और कुछ इतिहासकारों का मानना है कि Oraon की उत्पत्ति डेक्कन में हुई और डेक्कन से आए। तो ऐसा भी हो सकता है कि सिंधु घाटी पर आर्यों के आक्रमण के बाद कुछ Oraon लोग रोहतासगढ़ इधर की ओर आ गए, बिहार की ओर आ बसे, और कुछ Oraon लोग उधर चले गए, द्रविडियन जाति के लोग चले गए, साउथ इंडिया में बस गए, क्योंकि इनकी भाषा और शारीरिक बनावट एक जैसी है। या तो फिर साउथ इंडिया में रहने वाले, डेक्कन में रहने वाले Oraon लोग फिर बाद में कभी छोटा नागपुर आए होंगे, ऐसा एक हाइपोथेसिस माना जाता है।
तो चलिए हम देखते हैं अब आगे कि जब मुगलों ने तेरहवीं शताब्दी में रोहतासगढ़ पर आक्रमण किया, तब उरांव लोग रोहतासगढ़ छोड़कर छोटा नागपुर आ बसे। तो वे लोग रोहतासगढ़ छोड़कर छोटा नागपुर में आ बसे मुंडाओं के राज्य में। और उन्होंने मुंडाओं के राज्य में आकर शरण लिया और मुंडाओं ने कुड़ुख लोगों को उरंग नाम दिया। याद रखेंगे, मुंडाओं ने कुड़ुख लोगों को उरंग कहकर पुकारा, जो बाद में उरांव बन गया। तो उरंग शब्द से उरांव आया। उरंग मतलब वो रंग वाला। उरांव लोगों ने मुंडा राज में नौकर की तरह रहना स्वीकार किया, क्योंकि ये लोग शरणार्थी थे मुंडा राज्य में, अतः इन्होंने नौकर की तरह रहना स्वीकार किया। मुंड-, इसलिए मुंडाओं ने उरांव को धांगर नाम दिया। इसलिए मुंडाओं ने उरांव को धांगर नाम दिया और उरांव को धांगर नाम से भी जाना जाता है, जिसका अर्थ है फार्म सर्वेंट या खेतीबाड़ी करने वाले लोग। इनकी उपजातियों के बारे में भी हम लोग देखते हैं। नगेसिया, कुद्दा, कोड़ा, किसान, ये सभी उरांव की उपजातियां हैं। ये उरांव लोग ही हैं, लेकिन अलग जगह में बस जाने के कारण इन्हें कुद्दा, कोड़ा, किसान आदि नामों से भी जाना जाता है। कुद्दा या कोड़ा का अर्थ होता है मिट्टी खोदने वाला या हल चलाने वाला। इस तरह उरांव का मुख्य पेशा कृषि कार्य करना है। ये लोग खेती बाड़ी करते हैं। उरांव के पारंपरिक वेशभूषा में वेशा को करिया कहते हैं और करिया पुरुष लोग पहनते हैं और महिलाओं के पड़िया, पहनावे को पड़िया कहते हैं या परिया कहते हैं। ये एक साड़ी की तरह होता है और करिया एक लंगोट की तरह होता है। अतः पुरुष करिया पहनते हैं और महिलाएं पड़िया पहनती हैं। इस बात को ध्यान रखेंगे। महिलाएं हाथ में चूड़ी, गले में हंसली, पैरों में पैड़ा, नाक में नथनी, कान बाली इत्यादि पहनती हैं और अपने शरीर पर गोदना बनवाती हैं, जिसे टैटो कहते हैं। अपने शरीर पे वे लोग गोदना बनवाते हैं, टैटो बनवाते हैं। इनका पारंपरिक भोजन चावल, मड़ुआ का रोटी, गोंदली भात, मीट, मछली, साग सब्जी है। ये सरई लट्ठा, महुआ लट्ठा, मड़ुआ लट्ठा एवं जंगल के कंद फूल भी खाते हैं। लट्ठा हलवा को कहते हैं। उरांव समाज में बंदर का मीट खाना वर्जित है। ये क्वेश्चन आता है, आता है कौन सा मीट खाना उरांव समाज में वर्जित है? उरांव लोग बंदर का मीट नहीं खाते क्योंकि बंदरों को अपने पूर्वज मानते हैं। उरांव लोग चावल एवं महुआ मड़ुआ से बने हड़िया का सेवन करते हैं, जिसे राइस बियर कहते हैं, और इसे ये लोग पीना पसंद करते हैं। साथ ही महुआ का दारू भी पीते हैं। पूजा पाठ में धर्मेश को एवं पूर्वजों को एवं नाथ भूतों को तपावन में हड़िया चढ़ाया जाता है, उनको खुश करने के लिए। हड़िया बनाने के लिए जंगल की जड़ी बूटियों का प्रयोग किया जाता है, जिसे रानू कहते हैं और कुड़ुख भाषा में बिच्ची कहते हैं।
Oraon परिवार पुरुष प्रधान होता है, जिसे पितृसत्तात्मक कहते हैं, यानी बच्चों को पिता का गोत्र दिया जाता है और पिता ही परिवार का प्रधान होता है। Oraon का अधिकांश परिवार एकल होता है, किंतु पुराने जमाने में Oraon, Oraon लोग ज्वाइंट फैमिली में रहते थे, संयुक्त परिवार में रहते थे। Oraon के प्राचीनतम धर्म को सरना धर्म या आदि धर्म कहते हैं। इनका पवित्र पूजा स्थल सरना स्थल होता है, जिसे कुड़ुख भाषा में चाला टोंका कहते हैं, जहाँ चाला पच्चो या सरना बुढ़िया एक वृक्ष पर निवास करती है। और प्रत्येक गांव में एक सरना स्थल होता है और उस सरना स्थल में एक वृक्ष होता है और उसी स्थान को सरना स्थल बोला जाता है और यहीं से सरना धर्म की शुरुआत हुई और इसी वजह से Oraon के धर्म को सरना धर्म कहते हैं। आजकल कुछ Oraon लोग ईसाई धर्म भी अपना लिए हैं और कुछ लोग बौद्ध धर्म भी और कुछ लोग कबीर पंथ को भी मानते हैं और कुछ लोग हिंदू धर्म को भी मानते हैं, किंतु वे लोग गांव के कस्टमरी लॉ होते हैं, जो परंपरा होते हैं, अ, होते हैं उनको अभी तक मानते आ रहे हैं। गांव के प्रमुख पुजारी को पहान या नैगस कहते हैं। याद रहे, गांव के पुजारी को पहान और कुड़ुख भाषा में नैगस कहते हैं और नैगस या पहान की पत्नी को नैगनी कहते हैं। कहीं-कहीं पहान को बैगा भी कहा जाता है। कहीं-कहीं पहान को Oraon गांव में बैगा भी कहा जाता है। पूजा पाठ में धर्मेश, पूर्वज या पचवा आलर, पचवा आलर पूर्वजों को कहा जाता है, नाद भूत एवं प्रकृति ही केंद्र बिंदु होता है। तो हर पूजा पाठ में धर्मेश को, पूर्वजों को, प्रकृति को याद किया जाता है। सभी पर्व त्योहारों में पूर्वजों को प्रथम पकी रोटियां चढ़ाई जाती है, उसके बाद ही, अ, परिवार के सदस्य, बाकी सदस्य पकवान का मजा लेते हैं। Oraon लोग मोनोगामी लाइफ जीते हैं। मोनोगामी लाइफ अर्थात एक से ज़्यादा विवाह नहीं करते हैं, किंतु कहीं-कहीं अपवाद स्वरूप आपको देखने को मिलेगा कि कुछ लोग एक से ज़्यादा विवाह भी करते हैं। Oraon में विवाह की अनेक प्रथाएं प्रचलित हैं, जिनमें प्रमुख है राजी खुशी विवाह, जिसे अरेंज marriage कहते हैं। इसमें लड़का और लड़की बिना किसी के दबाव में आकर अपनी खुशी से, अपनी मर्जी से शादी करते हैं। और दूसरे तरह का विवाह है ढुक्कू बेंजा या ढुक्कू शादी। जब लड़की किसी लड़के को पसंद करती है और उसके घर में आ जाती है तो इसे ढुक्कू घुसना कहते हैं। जबरदस्ती लड़के के घर में आ जाती है, जिसे ढुक्कू घुसना कहते हैं। फिर बाद में लड़का और लड़की को, अ, जबरदस्ती दबाव डालकर शादी करा दिया जाता है। तो इस तरह के विवाह को ढुक्कू शादी कहते हैं। और तीसरे तरह का शादी है मड़वा शादी, जिसमें वर वधू को, अ, सिलोट पर मड़वा के नीचे खड़ा करके, मड़वा के अंदर खड़ा करके सिलोट पर चढ़ाकर सिंदूर डलवाया जाता है और लड़का लड़की के सिंदूर, मांग पर सिंदूर भरता है। इसे मड़वा शादी कहते हैं। और सभा भी होता है और सभा के समय, अ, वर और वधू को तेल, उसके सर पे तेल लगाया जाता है और वहाँ गाना गाया जाता है और इस तरह का विवाह होता है। एक चौथे तरह का विवाह होता है चुपकी बेंजा। लड़का और लड़की को किसी दिन चुपचाप से बुलाकर अभिभावकों की उपस्थिति में ही सिलोट पर खड़ा कर विवाह करा दिया जाता है। फिर बाद में, कुछ दिन बाद में धूमधाम से बारात के दिन लड़का लड़की के घर आता है और लड़की को ब्याह करके ले जाता है। चलिए आज हम लोग थोड़ा डिस्पोजल ऑफ death, मृतकों के संस्कार के बारे में भी जानेंगे। मृत्यु के पश्चात लोग, मृत्यु के बाद लोग शव को मसना में दफनाते हैं। ये मसना कब्रिस्तान को कहा जाता है। एवं कहीं कहीं पर शव को जलाने की भी प्रथा प्रचलित है। शव जलाने एवं दफनाने के बाद आधी रात को मृत व्यक्ति की छाया या आत्मा घर लाई जाती है, जिसे एक मंखना कहते हैं। एक मतलब छाया, मंखना मतलब भितारना। तो मृत व्यक्ति की आत्मा को शव दफनाने के या जलाने के उसी दिन रात में वहाँ कब्रिस्तान से जाकर छाया लाया जाता है उनका, जिसे एक मंखना कहते हैं। और घर के किसी कोने में मृत व्यक्ति की छाया को जगह दी जाती है। Oraon लोगों, लोगों की के पूर्वजों की आत्मा शासन में निवास करती है। कहा जाता है कि Oraon के पूर्वजों की आत्माएं शासन में निवास करती है। शासन एक जगह होता है। Oraon के अस्थि विसर्जन स्थल को कुंडी या कुंदी कहा जाता है। याद रहे, Oraon के अस्थि विसर्जन की जगह को कुंडी कहा जाता है। जलाने के बाद जो अस्थि होता है उसका विसर्जन कुंडी में किया जाता है। और जिनके शव को दफनाया जाता, जाता है, कुछ वर्षों के बाद उनके शव को सड़ जाने के बाद उनके अस्थियों को निकाला जाता है और उसे कुंडी में बहाया जाता है। और इस समारोह को कोहा बेंजा कहते हैं। बिल्कुल ढोल नगाड़े के साथ उसको सम्मानपूर्वक कुंडी में ले जाकर विसर्जित किया जाता है। मृतकों के अस्थि पंजर दफनाने के समारोह को हड़बड़ी या हरबोड़ा कहते हैं। मृतकों के अस्थि पंजर दफनाने के समारोह को हड़बड़ी या हरबोड़ा कहते हैं, जिसे कुड़ुख भाषा में कोहा बेंजा भी कहा जाता है, ग्रेट marriage. प्रतिवर्ष धान काटने के बाद हड़बोड़ा या कोहा बेंजा का त्यौहार मनाया जाता है। इस त्यौहार के बाद ही बाद ही मृतकों की आत्मा को पूर्वजों की संगति में जगह मिलती है, ऐसा माना जाता है। तो ये रहा Oraon का संक्षिप्त परिचय। हम लोग नेक्स्ट वीडियो में धुमकुड़िया व्यवस्था के बारे में देखेंगे। Oraon का एडमिनिस्ट्रेटिव सिस्टम कैसे धुमकुड़िया में चलता है, तो उस पर एक अलग से वीडियो बनाऊंगा, ठीक है। तो इतना ही आज के लिए, इतना ही। Thank you.